कंप्यूटर में फंक्शन की का क्या यूजेस हैं हमें इस चार्ट से जानने को मिलेगा। जैसे F1 बटन है, F1 बटन का हम यूज़ कहाँ पे करते हैं? किसी भी सॉफ्टवेयर का हेल्प और सपोर्ट सेंटर ओपन करने के लिए हम फंक्शन बटन 1 का यूज़ करते हैं। किसी भी एग्ज़ाम के लिए कंप्यूटर के क्वेश्चन जब डिज़ाइन किए जाते हैं तो फंक्शन बटन से एक क्वेश्चन ज़रूर डाला जाता है। याद रखिएगा, F1 का यूज़ हम किसके लिए करते हैं? हेल्प और सपोर्ट सेंटर ओपन करने के लिए। F2 बटन का यूज़ फाइल और फोल्डर में माउस से क्लिक करके F2 प्रेस करने पर उस फाइल या फिर फोल्डर को हम क्या कर सकते हैं, रीनेम कर सकते हैं। कंप्यूटर में किसी भी ऑपरेशन के दौरान अगर हम F3 बटन प्रेस करते हैं तो सर्च ऑप्शन ओपन हो जाता है। ठीक है, जब हम फंक्शन बटन F4 को अल्ट के साथ प्रेस करते हैं तो खुला हुआ सॉफ्टवेयर बंद हो जाता है, और जब हम फंक्शन बटन F4 को अल्ट के साथ डेस्कटॉप पर प्रेस करते हैं तो शट डाउन का ऑप्शन खुल जाता है। ठीक है, F5 का क्या यूज़ है? रिफ्रेश करने के लिए किसी भी करंट विंडोज़ जो ओपन है उसको रिफ्रेश करने के लिए या रीलोड करने के लिए F5 बटन का यूज़ करते हैं। F6 का यूज़ हम लोग एड्रेस बार को हाईलाइट करने के लिए यूज़ करते हैं। माइक्रोसॉफ्ट के एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जैसे M S Word, M S Excel में हमें स्पेलिंग चेक करना रहता है तो हम F7 का यूज़ करते हैं। वहीं F8 बटन का यूज़ हम बूट मेन्यू को ओपन करने के लिए करते हैं। F9 फंक्शन बटन का यूज़ किसी भी फोल्डर या फिर फाइल को सेलेक्ट करके F9 प्रेस करते हैं तो वो रिमूव हो जाता है। F10 फंक्शन बटन का यूज़ जैसे आपका माउस काम नहीं कर रहा है, शिफ्ट के साथ F10 दबाने से माउस के राइट बटन की तरह कार्य करेगा। और एम एस वर्ड में मेनू बार को एक्टिवेट करने के लिए F10 की का यूज़ करते हैं। जनरली F11 फंक्शन बटन का यूज़ हम स्क्रीन को फुल स्क्रीन मोड में यूज़ करने के लिए करते हैं। F12 बटन का यूज़ हमें सेम फाइल को अदर नाम से अदर फोल्डर में सेव करना है तो हम F12 का यूज़ करते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टेबल है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।